हेलो फ्रेंड्स, आज की क्लास में हम देखने वाले हैं कि json response होता क्या है। मतलब एक्चुअल में जो हम जेसन की प्रीवियस क्लास में जो json data हमको मिला है उसको अच्छे से समझने के लिए, उसको स्टडी करने के लिए हमको पहले समझना पड़ेगा जेसन एक्चुअल में होता क्या है। तो आज वाली क्लास में हम अच्छे से समझेंगे कि एक्चुअल में जेसन का रिक्वायरमेंट क्यों होती है, जेसन के अंदर क्या-क्या कंपोनेंट्स होते हैं, जेसन के क्या-क्या रूल्स होते हैं और जेसन को क्यों यूज किया जाता है। क्यों जब भी हम कोई यूआरएल को हिट करते हैं तो एज अ रिस्पॉन्स हमको json data मिलता है। क्या जेसन ही एकमात्र रिस्पॉन्स का टाइप है या इसके अलावा भी कोई टाइप में आपका डेटा जो रिस्पॉन्स है वो शो होता है, या फिर जेसन ही केवल आपके जो वेबसाइट के रिस्पॉन्सेज हैं उनको शो करवाता है, जेसन फॉर्मेट में ही शो करवाता है। ठीक है, तो उस सबको समझेंगे आज वाली क्लास के अंदर। तो सीधा चलते हैं जहाँ पे हमने लास्ट क्लास में छोड़ा था, यानी कि जहाँ पे हमने जेसन व्यूअर को ओपन किया था और हमारे रिस्पॉन्स को देखा था हमने कि एक जब हमने यूआरएल को हिट किया था तो हमको एक रिस्पॉन्स मिल रहा था, फिर मैंने उसको जेसन व्यूअर में पेस्ट किया और वहाँ पे मेरे को एक फॉर्मेट में मिल गया मेरा सारा का सारा डेटा। लेकिन उसको समझना इतना ईजी नहीं था क्योंकि हमको जेसन के बारे में नॉलेज नहीं थी। तो पहले मैं आपको लेके चलता हूँ सीधा उस रिस्पॉन्स तक। तो ये लास्ट क्लास में हमने डिस्कस किया था कि जब आप एक यूआरएल को हिट करते हो तो आपको कुछ ऐसा रिस्पॉन्स मिलता है। ठीक है, इस रिस्पॉन्स को हम कहते हैं json response, यानी कि इसमें आपको जो डेटा मिल रहा है json फॉर्मेट में मिल रहा है। ठीक है, अब इस फॉर्मेट से डेटा लेने के लिए आपको पहले फॉर्मेट को समझना पड़ेगा। इसको मैंने और ईजी करने के लिए क्या किया, यहाँ पे जेसन व्यूअर के अंदर यहाँ पे टेक्स्ट में इसको पेस्ट किया और व्यूअर में इसको देखा तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि जो आपका डेटा है वो और अच्छे से फॉर्मेट हो गया। ठीक है, अब आपको यहाँ पे अलग-अलग ब्लॉक्स दिख रहे हैं कि यार ये कर्ली ब्रैकेट्स के ब्लॉक आ गए, एक स्क्वायर ब्रैकेट का ब्लॉक आ रहा है, उसके अंदर मल्टीपल कर्ली ब्रैकेट के ब्लॉक्स आ रहे हैं। और यहाँ से आपको आइडिया हो जाएगा क्योंकि मैंने आपको बताया कि टेन यूजर्स का ये रिकॉर्ड है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि जीरो से इंडेक्सिंग स्टार्ट है और नाइन तक है, यानी कि टेन यूजर्स का जो रिकॉर्ड है वो इस पर्टिकुलर ब्लॉक में आ रहा है। तो ये ब्लॉक क्या कहलाता है, ये ब्लॉक में क्या-क्या चीजें, किस टाइप की चीजें आती है, प्लस डेटा कैसे शो होता है, ये चीजें क्या है, कॉलन क्यों आ रहा है, ये आगे स्क्वायर डॉट, ये, ये सारी चीजें क्या है, इनको हम आज वाले सेक्शन में समझने वाले हैं। ठीक है, तो सबसे पहले समझते हैं एक्चुअल में आपका जेसन होता क्या है। ठीक है, तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि जेसन एक डेटा व्यू करने का तरीका है, यानी कि डेटा को शो करवाना या डेटा को स्टोर करवाने का तरीका है। ठीक है, अब होता क्या है ना कि जब आपका डेटा सर्वर एंड पे पड़ा है, देखो एंड्रॉइड में हमने देखा कि आप डेटाबेस को दो तरीके से मैनेज कर सकते हो, एक ऑफलाइन और एक ऑनलाइन। ऑफलाइन में हम यूज करते हैं एसक्यूलाइट डेटाबेस, यानी कि हम इंटरनली डेटाबेस को कैसे स्टोर कर सकते हैं एसक्यूलाइट डेटाबेस की हेल्प से, उसमें क्वेरीज एग्जीक्यूट कराते हैं, ये सारी चीजें होती है। लेकिन जब बात आती है ऑनलाइन डेटाबेस की, तो हमारा जो डेटाबेस है वो एक सर्वर पे पड़ा है। ठीक है, तो उसको एक्सेस करने के लिए हमको जरूरत पड़ती है एपीआई की, एप्लीकेशन प्रोग्रामिंग इंटरफेस, जिसके थ्रू मैं क्या कर सकता हूँ, मेरी ऐप से एक रिक्वेस्ट क्रिएट करता हूँ और वो रिक्वेस्ट कहाँ जाती है, सर्वर तक। और सर्वर क्या करता है, उस रिक्वेस्ट के अकॉर्डिंग मेरे को एक रिस्पॉन्स जनरेट करके थ्रो कर देता है, यानी कि मैं रिसीव करता हूँ क्या, एक रिस्पॉन्स। अब वो जो रिस्पॉन्स आ रहा है वो एक्चुअल में क्या ला रहा है, एक डेटा ही तो ला रहा है। मैं अपना डेटा ही तो स्टोर करवा रहा हूँ सर्वर पे, और मेरे को फैच भी क्या करना है, डेटा ही तो फैच करना है। तो वो जो डेटा आ रहा है उस पर्टिकुलर डेटा को किसी फॉर्मेट में स्टोर किया जाता है, तो वो फॉर्मेट जो है वो डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के हो सकते हैं। तो पहले जो वाइडली यूज आता था वो टाइप था एक्सएमएल, जिस एक्सएमएल के अंदर आप कोडिंग करते हो डिजाइन करने के लिए, वही एक्सएमएल फॉर्मेट, क्योंकि वो एक एट्रीब्यूटेड लैंग्वेज है, तो वो यहाँ पे भी यूज आती थी डेटा को शो करने के लिए, मतलब कि डेटा को रिप्रेजेंट करने के लिए फॉर्मेट।
ठीक है, क्योंकि उसमें क्या होता था, एट्रीब्यूट्स होते थे, तो वहाँ पे क्या होता था, एक पैरामीटर देन कॉलन और उसकी वैल्यू उसमें स्टोर होती थी। तो इस पर्टिकुलर तरीके से जो डेटा है आपका वो शो होता था एक्सएमएल के अंदर। बट उसमें भी कुछ ड्रॉबैक्स थे या कह सकते हैं उसमें भी थोड़े कॉम्प्लिकेशंस थे। जब आपको बहुत ही नेस्टेड डेटा चाहिए तो उसमें बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स हो जाता था, तो इसीलिए आया आपका जेसन। तो जेसन का मतलब होता है, जेसन एक एब्रीवेशन है। तो आप जब भी जेसन टर्म देखेंगे तो आपको कैपिटल में दिखेगी, J capital, S capital, O capital, N capital. J for Java, S for script, O for object and N for notation. तो JSON stands for JavaScript object notation, ठीक है। जेसन जो होता है वो एक लाइट वेट फॉर्मेट है और ये डेटा स्टोर करने के लिए या फिर ट्रांसपोर्ट करने के लिए काम में आता है। और मोस्ट कॉमनली यूज्ड आता है ये जब भी आपको वेबसाइट्स में जो भी बैकएंड पे अगर कोई यूआरएल हिट होती है, यानी कि वेबसाइट से सर्वर लिंक्ड में भी यही काम आता है। प्लस अगर आपकी एंड्रॉयड ऐप से आपको एपीआई हिट करते हो तो वहाँ पे डेटा जो ट्रांसपोर्ट होता है उसका जो फॉर्मेट होता है उसमें भी जेसन यूज आता है, ठीक है। और जेसन यूज भी क्यों किया जाता है, क्योंकि जो कॉम्प्लेक्सेस क्रिएट हो जाते थे एक्सएमएल के अंदर वो रिजॉल्व कर दिए हैं किसने, जेसन के अंदर, क्योंकि ये सेल्फ डिस्क्राइबिंग है और काफ़ी ईजी फॉर्मेट है, तो ह्यूमन रीडेबल भी है, ठीक है। तो आप इजीली इसको आइडेंटिफाई कर सकते हो, इसको स्टडी कर सकते हो। बस कुछ मेन पॉइंट्स का आपको या मेन रूल्स का आपको ध्यान रखना पड़ेगा। इस पर्टिकुलर जेसन फॉर्मेट को समझने के लिए आपको ये तीन से चार रूल्स पता होने चाहिए, तब आप इसको अच्छे से समझ पाएंगे और इसको अच्छे से स्टडी कर पाएंगे, ठीक है। तो वो रूल्स क्या होते हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। तो सबसे पहला जो चीज़ है वो एक नेम और वैल्यू के पेयर में डेटा स्टोर होता है, यानी कि नेम और वैल्यू के पेयर में डेटा स्टोर या ट्रांसपोर्ट होता है। यानी कि अगर आपको नेम मिल रहा है, फैच हो रहा है यूजर का, तो वो कैसे आएगा, यूजर नेम कॉलन और उसकी वैल्यू। देन फादर नेम आ रहा है तो आपको एक और डेटा मिलेगा जिसमें फादर नेम इधर की होगी और इधर वैल्यू होगा, तो उसको नेम वैल्यू पेयर कहते हैं या Key-Value पेयर भी कह सकते हो। इसको की भी बोल सकते हैं और इसको नेम भी बोल सकते हैं, क्योंकि इस वैल्यू का एक नेम दिया गया है या फिर इसका की दिया गया है, जिससे हम इसको आइडेंटिफाई करेंगे कि अगर मेरे को इस पर्टिकुलर चीज़ की वैल्यू लेनी है तो मैं इस की को कॉल करूंगा तो ये इसके रिस्पेक्टिवली जो वैल्यू है वो मेरे को देगा, ठीक है। तो ये जो Key-Value पेयर या नेम वैल्यू पेयर जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो डेटा एक्चुअल में इसी फॉर्मेट में आएगा, ठीक है। अब वो डेटा जो है वो मल्टीपल भी हो सकता है, तो जरूरी नहीं कि एक ही डेटा है, मल्टीपल डेटा भी आएगा, क्योंकि यूजर का नेम ही नहीं आ रहा, नेम, फादर नेम और भी बहुत सारी चीजें आ रही है। तो उसके लिए वो किससे सेपरेटेड होता है, कॉमा से सेपरेटेड होता है। यानी कि एक नेम और वैल्यू का पेयर है, देन कॉमा, देन दूसरा नेम और वैल्यू का पेयर है, एंड ऐसे सो ऑन सो ऑन, ठीक है। अब आता है कि अगर एक ही यूजर है या एक ही स्टूडेंट है फॉर एग्जाम्पल, ठीक है, जैसे मैं अभी बात कर रहा हूँ यूजर की, तो यूजर का नेम आ गया, देन उसके फादर नेम आ गया, ईमेल आ गया, फोन नंबर आ गया, सब कुछ। तो यूजर की डिटेल्स आ गई। तो यूजर की डिटेल्स किससे आई, एक नेम वैल्यू पेयर के अंदर और कॉमा सेपरेटेड। तो इससे आप ये आइडेंटिफाई कर सकते हो कॉमा से कि ये पहली वैल्यू है, दूसरी वैल्यू है, तीसरी वैल्यू। तो कॉमा से आप इस तरीके से इस पर्टिकुलर चीज को आइडेंटिफाई कर सकते हो। और नेम और वैल्यू का पेयर जो है वो मैंने आपको बता दिया। अब आता है कि मेरे को ये सारा जो डेटा है वो एक ही साथ भेजना है, यानी एक ही साथ शो करना है। तो उसके लिए जेसन के अंदर यूज होता है json object, जो रिप्रेजेंट होता है कर्ली ब्रैकेट से। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कर्ली ब्रेसेस फोल्ड ऑब्जेक्ट्स। तो ऑब्जेक्ट्स का मतलब क्या हो गया, जैसे कि आप कोडिंग में भी करते हो तो अगर आपका एक लाइन का स्टेटमेंट है तो उसके लिए हम स्कोप रेजोल्यूशन नहीं लगाते, लेकिन अगर मल्टीपल लाइन का कोड है तो आप क्या करते हो, curly bracket start and curly bracket close. तो दैट मीन्स क्या हुआ कि वो जो ब्लॉक है वो लाइन बाय लाइन एक साथ एग्जीक्यूट होगा, मतलब मल्टीपल लाइन्स है तो उनको आपको एक साथ रखना होगा, ठीक है। तो वैसे ही अगर आपके मल्टीपल वैल्यूज है तो उनको एक साथ रखने के लिए यूज आता है json object. एक ऑब्जेक्ट एक कर्ली ब्रैकेट से रिप्रेजेंटेड होता है, यानी कि कर्ली ब्रैकेट किसको रिप्रेजेंट करेंगे, एक json object को। और json object का मतलब क्या हो गया, मल्टीपल वैल्यूज। एक से ज्यादा अगर वैल्यूज है तो मैं उसको json object में ही पाऊंगा। मतलब अगर मेरे को रिस्पॉन्स मिलेगा तो अगर मेरे को एक से ज्यादा वैल्यूज मिल रही है तो आप देखोगे कि वहां एक कर्ली ब्रैकेट होगा, उसमें फिर मल्टीपल वैल्यूज होगी, कर्ली ब्रैकेट क्लोज होगा। अब बात करते हैं कि अगर ऐसे ही टाइप के मल्टीपल ब्लॉक्स हुए, फॉर एग्जाम्पल अगर मल्टीपल यूजर है, जैसे कि मेरे को थाउजेंड यूजर्स की डिटेल्स चाहिए, या फिर मैं एक ऐसी एपीआई हिट कर रहा हूँ जो सारे यूजर का रिकॉर्ड लेके आ रही है, तो उसके लिए क्या होगा, यूजर का जो रिकॉर्ड है वो तो सिमिलर ही रहेगा ना। जैसे कि यूजर का नेम आएगा, यूजर का father name, then email, number, जो भी यूजर का डिटेल टाइप है वो कॉमन रहने वाला है, लेकिन यूजर की खुद की रेस्पेक्टिव वैल्यू जो है वो डिफरेंट होगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि मल्टीपल ऑब्जेक्ट्स आएंगे, तो जब भी मल्टीपल ऑब्जेक्ट्स आएंगे सिमिलर टाइप के तो उसको स्टोर किया जाता है एक json array के अंदर। मतलब एक एरे के अंदर आपको ये सारे ऑब्जेक्ट्स मिलेंगे, सिमिलर टाइप के ऑब्जेक्ट। तो आप यूजर की बात करें तो यूजर सारे क्या है, सिमिलर टाइप के तो हैं। मतलब जो पहला यूजर है उसका भी हमको नेम चाहिए, यूजर नेम चाहिए, ईमेल चाहिए, फोन नंबर चाहिए, सारी डिटेल्स चाहिए। देन सेकंड यूजर भी है तो उसका भी नेम, ईमेल, फादर्स नेम, सारी चीजें चाहिए हमको। तो आप देख सकते हैं कि सिमिलर टाइप है बट जो वैल्यूज है वो डिफरेंट होगी। जो पहला यूजर है उसका अलग डेटा हो सकता है, दूसरा यूजर है उसका अलग डेटा हो सकता है, और एंड फर्दर सो ऑन, ठीक है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ब्लॉक जो है वो सिमिलर टाइप का डेटा लेके आ रहे हैं, मतलब डेटा अलग है लेकिन टाइप जो है वो सिमिलर ही है। तो अगर हमारा जो प्रोग्रामिंग स्ट्रक्चर की मैं बात करूँ तो उसमें एरे का काम भी यही होता है। तो यहाँ पे भी जो json array है वो यही काम करता है। तो मल्टीपल ऑब्जेक्ट्स को स्टोर कौन करता है, json array. तो आपको रिप्रेजेंट करता हुआ दिखेगा json array जब भी अगर मल्टीपल ऑब्जेक्ट्स वहां पे सिमिलर टाइप के दिख रहे हैं। तो इससे ये चीजें आइडेंटिफाई होगी। अब मैं चलता हूँ सीधा वापस वहां पे और आपको बताता हूँ कि इससे आपको क्या समझ में आएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपको यहाँ पे स्क्वायर ब्रैकेट्स मिल रहे हैं और कर्ली ब्रैकेट्स मिल रहे हैं। तो पहली चीज जो हमने समझी थी वो क्या था, नेम वैल्यू पेयर या फिर Key-Value पेयर। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि जो भी डेटा आ रहा है वो इस की वैल्यू या नेम वैल्यू के पेयर में ही आ रहा है। तो अब ये जो आईडी है ये आपका कहलाएगा नेम, और इसके रेस्पेक्टिव जो वैल्यू है वो कहाँ आ रही है, इसके कॉलन के बाद में, ठीक है। तो एक्चुअल में वैल्यू कौन सी है, राइट हैंड साइड वाली। लेफ्ट हैंड साइड वाली क्या है, की है, या फिर उसको कह सकते हो नेम है, ठीक है। तो ये जो लेफ्ट हैंड साइड में आपको दिख रही है सारे उस पर्टिकुलर रेस्पेक्टिव वैल्यू के कीज है या नेम्स है, ठीक है। अब मैं आपको बताता हूँ कि अगर मल्टीपल ऐसी कीज है तो आप यहाँ देख सकते हो मल्टीपल कीज है, दिख रहा है ना यहाँ पे, केवल एक आईडी नहीं है, आईडी भी है, नेम भी है, यूजर नेम है, देन ईमेल है, और एड्रेस का खुद का एक अलग ब्लॉक है, ठीक है। देन फोन है, देन वेबसाइट और एक कंपनी का खुद का ब्लॉक है, ठीक है। तो इतनी सारी चीजें आ रही है, तो ये किसमें आएगी, एक json object के अंदर। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कर्ली ब्रैकेट किसको सिंबलाइज करता है, json object को। मल्टीपल डेटा जब भी शो होता है तो वो किसमें दिखता है, एक json object के अंदर दिखता है।
ठीक है, मैं यहाँ पे शो करने की बात इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि यहाँ पे एक्चुअल में हमको डेटा विजिबल हो रहा है, यानी हमको शो हो रहा है। ठीक है, हम यहाँ पे डेटा स्टोर नहीं कर रहे। ये डेटा स्टोर कौन कर रहा है? जो भी वेब सर्वर को हैंडल करता है, जो पीएचपी डेवलपर होता है आपकी कंपनी के अंदर, या जहाँ पे भी आप कोई ऐप बनाओगे तो आपकी जो एपीआईज बनाएगा वो कौन बनाता है? पीएचपी डेवलपर बनाता है। जो भी बैकएंड, जिसको भी वेबसाइट का बैकएंड का नॉलेज है वो ये एपीआई बना सकता है। तो वो इस पर्टिकुलर डेटा को इस फॉर्मेट में स्टोर कर रहा है और यहाँ पे हमको इस पर्टिकुलर फॉर्मेट में ये डेटा शो हो रहा है। ठीक है, तो यहाँ पे हमको ऑब्जेक्ट का मतलब समझ में आया और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मल्टीपल ऑब्जेक्ट, और इसमें आप देखेंगे सिमिलर टाइप है। अगर मैं नाइन्थ वाला ब्लॉक भी खोलता हूँ, नाइन्थ वाला जो ये आपका ऑब्जेक्ट है json object, उसमें भी आप देखेंगे कि लेफ्ट हैंड साइड वाली जो कीज है वो सेम है, ID, name, user name, email, address, phone, website, company. First कोई सा भी आप इनमें से ओपन करेंगे सब में लेफ्ट हैंड साइड सेम रहेगा। ठीक है, राइट हैंड साइड में क्या होगी, डिफरेंट डिफरेंट वैल्यूज होगी। जैसे पहले में आपको ये मिल रहा है तो लास्ट में आपको कुछ और मिल रहा होगा। ठीक है, तो जब सिमिलर टाइप के आपको json object मिलते हैं तो वो हमेशा किसमें मिलेंगे आपको, एक json array के अंदर। और एरे किस तरह से सिंबलाइज होता है, एक स्क्वायर ब्रैकेट से। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इसमें क्या मिल रहा है आपको, एक स्क्वायर ब्रैकेट मिल रहा है। तो एक्चुअल में जो आपका डेटा आ रहा है ना वो स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर आ रहा है। मतलब आपने टेन यूजर्स मंगाए तो टेन यूजर्स का जो डेटा है वो आ तो ऑब्जेक्ट्स में रहा है और की और वैल्यू के पेयर में आ रहा है, लेकिन वो एक एरे के अंदर आ रहा है क्योंकि उसको सारे रिकॉर्ड्स लेके आने हैं एक साथ। तो एरे में आपको डिफरेंट डिफरेंट ऑब्जेक्ट्स मिलेंगे और उन डिफरेंट डिफरेंट ऑब्जेक्ट्स में आपको डिफरेंट डिफरेंट डेटा मिलेगा उन पर्टिकुलर यूजर्स का। ठीक है, तो इस तरीके से हम इस पर्टिकुलर जेसन को रीड करते हैं या फिर स्टडी करते हैं। और ये स्टडी करना इसलिए भी इंपॉर्टेंट है कि जब हम इसको पास करेंगे, जब मेरे को सबके नेम्स चाहिए होंगे तो मेरे को इस एग्जैक्ट नेम तक पहुंचना पड़ेगा। पार्सिंग का मतलब क्या हो गया, मेरे को रिस्पॉन्स ये मिलेगा रन टाइम में मेरे एंड्रॉइड ऐप के अंदर, बैकएंड में जब मैं इस एपीआई को हिट करूंगा तो उस जगह से इस पर्टिकुलर रिस्पॉन्स से मेरे को कहाँ तक जाना है, नेम तक, क्योंकि मेरे को अभी नेम्स ही दिखाने फॉर एग्जांपल, या फिर मेरे को यूजर नेम ही दिखाना है, ईमेल ही दिखाना है, ये तीन चीजें ही चाहिए मेरे को। तो मेरे को बाकी डेटा नहीं चाहिए, तो मेरे को पार्स करना पड़ेगा। और मैं क्या करूंगा, सिर्फ और सिर्फ नेम, यूजर नेम और ईमेल ही डेटा लेके आऊंगा और अपनी एक एरे के अंदर या अपने एरे ऑफ स्ट्रक्चर में उसको स्टोर करवाऊंगा और रिसाइकलर व्यू के थ्रू उनको दिखाऊंगा। ठीक है, तो इसलिए इनको स्टडी करना बहुत इंपॉर्टेंट है, यानी कि json response को स्टडी करके ही आप आगे जो पार्सिंग है अपने ऐप के अंदर कर पाओगे। ठीक है, अब यहाँ पे आप देख सकते हो कि जो चीज़ हमने अभी पहले पढ़ी, तो यहाँ पे json data, जो एक्चुअल में json data वो स्टोर जो होता है वो आप यहाँ देख सकते हो कि फर्स्ट नेम कॉलन जॉन। ठीक है, अभी मैंने आपको बताया नेम और वैल्यू का जो पेयर है वो इस तरीके से स्टोर होके आता है। ये हमने प्रैक्टिकली भी देखा और मैं आपको एक बार इसका एक सिंटैक्टिकल व्यू बता देता हूँ कि एक्चुअल में इनका सिंटैक्स होता क्या है। ठीक है, इस तरीके से आपको जो वैल्यूज हैं जेसन के अंदर वो आपको राइट हैंड साइड में मिलेगी और उसके रेस्पेक्टिवली कीज या नेम्स जो कह सकते हो वो आपको कहाँ मिलेंगे, लेफ्ट हैंड साइड में। तो एक्चुअल में जो डेटा होता है ना वो आपको यहाँ मिलता है। ठीक है, बट अगर मल्टीपल होगा तो उसको एक फॉर्मेट में स्टोर किया जाता है, तो उसके लिए आपको json object भी समझना पड़ेगा और json array को भी समझना पड़ेगा, क्योंकि रिस्पॉन्स कभी भी एक चीज के लिए नहीं आएगा। मतलब ऐसा नहीं कि आप नेम मंगाने के लिए करोगे, ऑब्वियसली जब भी आपको एपीआई हिट करोगे तो रिस्पॉन्स जो आएगा उसमें मल्टीपल डेटा आएगा, तो ऐसे बहुत सारे डेटा होंगे उसके अंदर, तो उनको फॉर्मेट में स्टोर करने के लिए ऑब्जेक्ट की रिक्वायरमेंट होती है एंड एरे की रिक्वायरमेंट होती है। तो वही हम समझते हैं नेक्स्ट स्लाइड के अंदर। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि जो कर्ली ब्रैकेट में लिखे जाते हैं वो कहलाते हैं json object, और json object तभी यूज आएगा जब एक से ज्यादा अगर डेटा जो है वो आ रहे हैं एक ही ब्लॉक के अंदर। फॉर एग्जाम्पल अगर यूजर की एक से ज्यादा वैल्यूज आ रही है तो क्या होगा कि यूजर का आपको एक मिलेगा json object, उसके अंदर यूजर से रिलेटेड जितनी भी इंफॉर्मेशन है आपको वही डेटा मिल जाएगा उस ऑब्जेक्ट के अंदर। ठीक है, अगर मैं बात करूं कि यूजर की रिगार्डिंग नहीं सिंपल डेटा आ रहा है, अगर सिंगल एक डेटा भी आ रहा है तो उसके लिए जो नेम और वैल्यू का पेयर है वही मिलेगा। लेकिन अगर उधर भी एक से ज्यादा डेटा मिल रहा है तो वो भी आपको किससे मिलेगा, एक json object के अंडर मिलेगा। ठीक है, तो इस तरीके से डेटा आपका शो होता है json object के अंदर। अब हम देखते हैं json array के अंदर। ये सारी चीजें मैंने आपको प्रैक्टिकली अभी आपको जेसन व्यूअर के अंदर सारी चीजें एक एक करके बताई थी। अब मैं आपको सिर्फ एक सिंटैक्टिकल, एक बेसिक सिंटेक्स क्या होता है वो सारी चीजें समझा रहा हूँ यहाँ पे। ठीक है, तो json arrays जो होती है वो स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर लिखी जाती है, मतलब कि जो आपको स्क्वायर ब्रैकेट वाला जो ब्लॉक है उसके अंदर क्या आ रहा है आपका json array आ रही है। अब json array जो है वो दो टाइप की हो सकती है, एक होती है json array जिसमें ऑब्जेक्ट्स की एरे होगी और एक होगा जिसमें नेम और वैल्यू की भी एरे हो सकती है। फॉर एग्जाम्पल मेरे को चाहिए स्टूडेंट्स के नेम, तो मैंने एक एपीआई हिट करी जिसमें सिर्फ और सिर्फ स्टूडेंट्स के नेम ही आ रहे हैं और स्टूडेंट है थाउजेंड। ठीक है, तो आपको क्या मिलेगा एज अ रिस्पॉन्स, एक json array मिलेगी, उसके अंदर इंडेक्सेस होंगे जीरो से लेके एन माइनस वन तक। एन क्या हो गया, एरे की साइज, मतलब जो json array है उसकी साइज। ये आप इससे वेल नोन हो कि जब भी आप एरे लेते हो तो उसका जो इंडेक्स होता है, स्टार्टिंग इंडेक्स वो जीरो से स्टार्ट होता है और एंडिंग इंडेक्स होता है उसका जो भी साइज है माइनस वन। ठीक है, तो जीरोथ इंडेक्स पे पहले का नाम होगा, फर्स्ट इंडेक्स पे दूसरे का नाम होगा, सेकंड इंडेक्स पे तीसरे का नाम होगा। तो यहाँ पे जो इंडेक्स है वही आपकी क्या बन जाएगी, की बन जाएगी या फिर नेम बन जाएगा। ठीक है, तो अलग से ऑब्जेक्ट के अंदर नहीं आएगा, सिर्फ और सिर्फ एक ही चीज आ रही है ना, तो उस केस में json array आपको ऐसे भी मिल सकता है। ये सारी चीजें हम प्रैक्टिकली इंप्लीमेंट करेंगे तब आपको और अच्छे से क्लियर हो जाएगी। ठीक है, बट प्रैक्टिकल इंप्लीमेंट करने से पहले इन सब का नॉलेज होना बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो इसीलिए ये वाला जो सेशन है बहुत इंपॉर्टेंट है जेसन को समझने के लिए, और नेक्स्ट वाला जो सेक्शन है वो इसलिए इंपॉर्टेंट है जेसन को पार्स करने के लिए। तो आज की क्लास के लिए इतना ही, थैंक यू.